नमस्कार दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं ये flower बना के दिखाऊंगी आपको ये बनेगा naith stitch से और chin stitch से। जो ये अंदर वाला है इसका ये naith stitch से बनाया है और जो ये boundary जो ये आउटline बनाई है वो चैन इसमें मैंने दो कलर यूज कीए एक ही अलो कलर और ये कह उनियन कलर अब मैं इसको बनाएं के दिखाऊंगी यह सबसे पहले यहां से स्टार्ट किया जाएगा इसको जादा टाइट नी बनाना मतलब की जादा पास पास नी बनाना इस तरीक ऐसे इसमें स्टीच लगाने है अब हमने इस तरीके से लगाएं अब हम ऐसे लगाएंगे यह जिससे यह चैक बन जाएं इस साइड इस ओिरयों इस प्राइबाब ज़ से लगाएंगे यह जब है कि यहाएं झाला एवारा नहीं जब हम आएंगे खाएंगे लेकर लेका कि आखिया अखिया अट dará आएंगे बंगखेएंगे जब है इसल्देगा आएंगे यह मुल से झाला लेज़ बंग़वाएंगे इस फु इस तरीके से अब यह बना लिए हमने इसमें चैक अब हम जो यह नीचे वाली सबसे फर्स्ट लाइन है इसमें स्टीच करेंगे यहां से इसके साइड से सुई निकालेंगे और जो नीचे धागा दबाया है इस तरीके से सुई निकालेंगे मैं फर्स्ट लाइन में एक ही धागा है तो यहां से यह नीचे डालेंगे अब दूसरी स्टार्ट करेंगे इसी तरीके से यहां से निकालेंगे जो भी धागे यह नीचे अदबे हैं इनके अंदर से इस तरीके से सुई निकालेंगे यह ऊपर उठ जाएंगे इसी तरीके से अगली लाइन स्टार्ट करेंगे बस यह ध्यान रखना जो धागा नीचे दबाएं उसी को ही ऊपर उठाएंगे सभी लाइनों में और एक लाइन पूरी करने के बाद सुई को नीचे निकाल लेंगे फिर जब दूसरी शुरू करेंगे तो सुई को फिर से ऊपर निकालना है करेंगे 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 जब झाल करेंगे झाल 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 इस तरीके से अब इसमें सबी स्टीच कंप्लीट हो चुकी है इसी तरीके से मैं ये वाली इसकी फ्लावर की पत्ती बनाऊगा झाल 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 की तरीके मैं ये वाली फ्लावर क्ट्टी कंपलीट होगी अब मैं इस की आउटलाइन करके तिखाऊँगी ये चैन स्टीच से बनें ये ये यो ये कोलर यहां से ही स्टार्ट करें यह हम सबसे पहले कैंट इसपार को सबसे पहले में फुरक है ऐसी के बीच से जेम सुई को इस तरहें काल्या कि बोना प्रिदान निकालते जाए और इस टुब आर दिक माल शचाह है हमने इसी के अनदर से हम तो जीओ ने का रखाया चुरूड झाल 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 झाल